नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MS Jadoun YouTube channel पर। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। यदि आप इस वीडियो का मिसयूज करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी, हमारे यूट्यूब चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसलिए इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाई गई है।
दोस्तों आप देख रहे हैं इस mobile को, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आपको सिंपल mobile के रूप में दिखेगा, लेकिन दोस्तों अभी आप देखना मैं इस mobile ko Computer kaise बनाता हूं। दोस्तों आप अपने mobile ko Computer बना सकते हैं। और दोस्तों मैं रियल बता रहा हूं कि एक बार आपने वीडियो को एंड तक देख लिया तो दोस्तों आपको मजा आ जाएगा, क्योंकि ऐसी वीडियो आपने नहीं देखी होगी। और दोस्तों आप अपने mobile को पीसी बना सकते हैं, पीसी का पूरा लुक दे सकते हैं। कुछ नहीं करना होता, बस आपको एक ऐप install करना होता है जिससे आपका mobile पूरा का पूरा पीसी के रूप में यहाँ पर दिखने लगेगा। पूरे पीसी में जो फोल्डर होते हैं वो सारे के सारे फोल्डर आपको यहाँ पर दिखेंगे और पूरा पीसी का लुक यहाँ पर आपको मिलेगा। वीडियो को दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर बेल आइकन का बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करके ऑल पर सब क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में जाइएगा और दोस्तों यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है और यहाँ पर आपको लिख देना है टेक्निकल पॉइंट। दोस्तों आपको टेक्निकल पॉइंट यहां पर लिख देना है और आपको कुछ नहीं करना। दोस्तों आपको एक काम और करना है, यदि आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो या आप जाइएगा इंस्टाग्राम पर और आपको यहां पर टेक्निकल पॉइंट सेवन सर्च करना है, at the rate technical point seven, और आप मुझे यहां पर फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों आपको यहां पर स्क्रीन पर भी यूजर नेम दिख रहा होगा, आप यूजर नेम सर्च कीजिएगा इंस्टाग्राम पे जाकर और मुझे फॉलो कर लीजिएगा। जो भी प्रॉब्लम आपको होती है वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब दे दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना होता है और प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना होता है Computer लॉन्चर। आप देख सकते हैं Computer लॉन्चर आपको सर्च करना है। और दोस्तों सर्च करने के बाद आप देखेंगे सेकंड नंबर का जो थर्ड नंबर का जो ऐप है इसको आप install कर लीजिएगा, Computer launcher for Win ten desktop launcher 2019। तो इसको आप यहाँ पर install कर लीजिएगा। अब दोस्तों जैसे मैं स्टेप बताता हूँ वैसे आपको कर लेना है। तो आप जैसे ही आप इसको install कर लेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा अपना ऐप। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है, वापस से अलाउ कर देना है और वापस से अलाउ कर देना है। दोस्तों अलाउ करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर प्लीज वेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो आपको यहाँ पर हम बैक में चले जाते हैं। हम जैसे ही बैक में जाएंगे तो दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर आपको पूरा पीसी का लुक दिखाई देगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको जो पीसी में होता है यूजर का ऑप्शन दिखेगा, दिस पीसी का आपको यहाँ पर फोल्डर दिखेगा, यहाँ पर आप देखेंगे गूगल का अलग से फोल्डर दिखेगा और सबसे खास बात तो यह है कि यहाँ पर आपको रिसाइकल बिन का ऑप्शन भी मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर आपको फोल्डर मिलते हैं, माई थीम मिलती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, मैं आपको एक एक ऑप्शन दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम जैसे ही दिस पीसी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए पूरा पीसी वाला लुक आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स का, डाउनलोड्स का, वीडियोज का, पिक्चर्स का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। पूरा पीसी का लुक दिख जाता है। यहाँ पर दिस पीसी पर क्लिक करेंगे, लोकल डिस्क पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए पूरा पीसी वाला, पीसी में जो फोल्डर आपको दिखाई देते हैं जिस तरीके से, उस तरीके से आपको यहाँ पर फोल्डर दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कट का, कॉपी का, पेस्ट का, सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देते हैं। अब आपको क्या करना होता है, जैसे कि ये दिस पीसी का, तो यहाँ से आप फोटो देख सकते हैं डायरेक्ट। यहाँ पर आप देखेंगे इरेजर, इंस्टाग्राम फोटो जो भी है वो आप देख सकते हैं आपके mobile में। तो यहाँ पर मेरे mobile में वैसे फोटो बहुत कम है तो यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगी। तो यहाँ पर आपके mobile में जो भी फोटो होगी वो आपको दिखाई देगी। उसके बाद में दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ पर आपने देख लिया, आपको ये ऑप्शन दिख जाता है। और नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख लीजिए आपको पूरे पीसी वाले ऑप्शन दिखाई देंगे। जैसे कि ये आप देखेंगे, इस पर हम क्लिक करेंगे तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको पूरा पीसी वाला लुक दिखाई देता है। जो भी आप देखेंगे Computer में या लैपटॉप में आपको जिस तरीके का लुक दिखाई देगा वो पूरा का पूरा आपको यहाँ पर दिखाई देगा। बस कुछ नहीं करना होता, इस ऐप को install कर लेना है। install करने के बाद में आपको कुछ नहीं करना होता। जैसे कि पीसी में यहाँ पर आप देखेंगे फोटो चेंज होती रहती है, उस तरीके से यहाँ पर भी फोटो चेंज होती रहती है, आप देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं रिसाइकल बिन का ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। तो यहाँ से जो फोटो आप डिलीट करते हैं उनको आप वापस से बैकअप कर सकते हैं। यहाँ पर फोल्डर के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, तो यहाँ से आप फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे माई थीम का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से आप थीम भी चेंज कर सकते हैं। गूगल का आपको ऑप्शन मिल ही जाता है। तो इस तरीके से आप अपने mobile को पूरा का पूरा पीसी का लुक दे सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप पीसी लुक जरूर लिखिएगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर दीजिएगा।